हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जांपल नंबर फिफ्थ। देखो क्या कह रहा है, अ, दो कंडीशन दे रखी है आपको, प्रूफ वाली कंडीशन पहले से देगी, तो प्रूफ वाली कंडीशन में दे रखा है वो लेकर आना है कैसे भी। तो दोनों के क्वेश्चन सेम है बट आंसर सॉल्यूशन जो है ना वो डिफरेंट है। देखो फर्स्ट e की पावर x प्लस e की पावर y इक्वल्स टू e की पावर x प्लस y, ठीक है। क्या करें, बोथ साइड डिफरेंशिएट कर दो, both side differentiate with respect to x, ठीक है। कैसे करेंगे देखो, ई एक्स का तो ई एक्स हो जाएगा अपने पास, है ना, और x का कितना DIFFERENTIATION होता है वन। यहाँ देखो e की पावर y का e की पावर y और y का DIFFERENTIATION कितना होगा y डैश इक्वल्स टू, इधर देखो e की पावर x प्लस y का x प्लस y और ऊपर जो वैल्यू दे रखी है उसका भी अलग से करना है, तो x का वन होता है और y का y डैश होता है। अब आप इसको ओपन कर लो पूरे को, e की power x plus y plus e की power x plus y dot y dash. अब y डैश वाली वैल्यू एक तरफ करनी है हमें, y डैश नेगेटिव e की power x plus y dot y dash equals to e की power x plus y negative e की पावर x, ठीक है। अब y डैश कॉमन लिया, e की पावर y माइनस e की power x plus y equals to e की पावर x प्लस y और नेगेटिव e की पावर x, है ना। तो y डैश कितना आ गया देखो आपके पास, e की power x plus y negative e x e की पावर y माइनस e की पावर x प्लस y, है ना। लेकिन अभी भी प्रूफ वाली कंडीशन नहीं बनी है मेरे पास, है ना। तो प्रूफ वाली कंडीशन में ऐसा ही होता है कि आपको बनाना पड़ता है उसको कैसे तैसे बस, है ना। एक मिनट, ओके, हाँ, तो उसको बनाने के लिए अपन इसके अंदर थोड़ा सा यहाँ पर ब्रेक करेंगे। e की पावर x डॉट e की पावर y है ये, ये e की power y minus e x dot e y है ये, कॉमन निकालो इसमें से, ई एक्स कॉमन निकाला की पावर y माइनस वन, इधर से कॉमन निकालो, e की पावर y कॉमन निकाला one minus e x. But अभी भी प्रूफ नहीं बन रहा मेरे पास, क्या समस्या आ रही है भाई? देखो नीचे e की पावर x माइनस वन है लेकिन मेरा वन माइनस ई एक्स, तो माइनस वन कॉमन ले लें। जैसे माइनस वन कॉमन लिया मैंने तो मैंने उसको कहाँ लगा दिया, यहाँ ऊपर लगा दिया ना, इधर आ जाओ। नीचे क्या रहेगा, e की पावर y और e की पावर x माइनस वन। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है? हम इतना छोड़ देते हैं अगर अपने पास प्रूफ गिवन नहीं होता था, बट ये कंडीशन गिवन है तो वैसे ही बनानी पड़ेगी आपको, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट आते हैं सेकंड वाले पर, आ जाओ। इस पार्ट को देखो, अब यहाँ आपको dy by D x ये निकालना है। अब यहाँ आपको क्लियरली दिख रहा है ई वाई माइनस वन और इस तरीके की वैल्यू नहीं रही, इसका मतलब इसका कोई रोल नहीं है, इसका मतलब इसको हटा दो। अगर नहीं हटाओगे तो फिर सॉल्यूशन वापस ऐसा ही बन जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, बोथ साइड डिवाइड बाय, देखो जब जब आप डिफरेंट डिफरेंट एस्पेक्ट्स पे क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना तब आपको इस तरीके से लॉजिक्स दिखाई देंगे, बाकी और कोई तरीका नहीं, कोई ट्रिक नहीं है कि आपको क्वेश्चन देखते याद आ जाए, बस डिफरेंट क्वेश्चंस लगाओ और यहाँ आपको अपने आप हिंट लगने लग जाएंगे कि हाँ यार इसमें इस तरीके से हो रहा है, इसमें इस तरीके से हो रहा है ना।
ये वन हुआ, ये डिफरेंट ब्रेक करूँ, ये ब्रेक होगा अलग अलग, आपको पता है E X dot E Y, ठीक है, ओके। क्या बच गया देखो, यहाँ बच गया one upon E Y plus यहाँ बच गया, इसको ऊपर भेजूं, इसको भी ऊपर भेजूं। अब आपको जो सॉल्यूशन निकालना है ना वो इस वैल्यू का निकालना है, ठीक है, इस इक्वेशन का। चलिए अब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, सिंपली इसको डिफरेंशिएट कर दो, both side differentiate with respect to x, e की पावर माइनस वाई का ई की पावर माइनस वाई, अब ऊपर जो माइनस वाई उसका भी DIFFERENTIATION होगा तो माइनस का वाई डैश प्लस ई की पावर माइनस एक्स का माइनस एक्स, माइनस एक्स का कितना हो जाएगा माइनस का वन, वन का कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। ई की power minus y dot y dash है, बाहर माइनस लगा रहा हूं मैं और इसको उठा के उधर भेज रहा हूं तो ये वैल्यू पॉजिटिव में बन जाएगी आपके पास। नीचे भेजो, y dash equals to e की power minus x upon minus का ई की पावर माइनस, अब ये माइनस यहाँ लगाओ चाहे यहाँ लगाओ एक ही बात है, है कि नहीं, समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ मैं आपसे। ये वैल्यू चाहे यहाँ लगाओ चाहे यहाँ लगाओ एक ही बात है, कोई इसमें चेंजेस नहीं बनेंगे आपके पास। क्लियर है यहाँ पर? तो लिख दो इस वैल्यू को यहाँ पर आप dy upon d x equals to negative e की पावर माइनस एक्स। अब देखो नीचे क्या बचा, ये माइनस यहाँ लगा दी, ये क्या बचा ई की पावर माइनस वाई। अगर मैं इसको ऊपर लिखूं तो ई की पावर पॉजिटिव वाई लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखो ई की पावर माइनस एक्स और ई की पावर वाई, इन दोनों को ऐड कर दूं तो y माइनस एक्स बन जाना चाहिए ना। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, ये लो, ये हो गया आपका hence example number fifth completed.